हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी के प्यार की वजह से, आप सभी के सपोर्ट की वजह से और आप सभी की डिमांड की वजह से मैं फिर से लॉजिक वाली वीडियो लेके आ गया हूँ। आप लोगों के काफ़ी कमेंट आए कि लॉजिक वाली वीडियो आप प्रोवाइड करो, हालांकि इन पे इतने ज़्यादा व्यू नहीं आ रहे, पर लेकिन फिर भी जो आपका प्यार है, जो सपोर्ट है, जो चाह रहे हैं सीखना कि उन्हें काफ़ी कुछ लर्निंग मिलती है इनके बारे में, तो इसलिए मैंने सोचा कि वीकेंड पे एक वीडियो तो आपको प्रोवाइड करनी चाहिए, तो मैं फिर से लेके आ गया हूँ। तो लॉजिक समझते हैं कि फ्राइडे की ट्रेड के पीछे क्या-क्या लॉजिक हो सकते थे, कहाँ पे पोजीशन बनाना बेहतर रहता या कहाँ पे हमें अवॉइड करनी थी, क्योंकि काफ़ी लोगों के लॉस भी हुए होंगे, प्रॉफिट भी हुए होंगे, जिन्होंने गलत पोजीशन भी बना ली होंगी वो भी, तो वो मतलब रिलेट कर पाएंगे चीज़ों को कि कहाँ पे, और समझने को काफ़ी कुछ मिलेगा। तो यहाँ पे हम bank nifty का भी डिस्कशन करेंगे और निफ्टी 50 का भी हम डिस्कशन करने वाले हैं, तो इस बात से बेफिक्र रहिए। पहले bank nifty का डिस्कशन किया जाएगा, फिर निफ्टी 50 का डिस्कशन किया जाएगा। आइए इसे समझते हैं। <clears throat> देखो दोस्तों, जो मार्केट ओपन हुआ, आपको यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बताई गई थी कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है और इससे ऊपर ब्रेकआउट दे देता है, यानी कि जो डे क्लोजिंग है हमारी 19 की, इससे ऊपर चलता है और इस ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट दे देता है, तभी हम बाइंग पोजीशन ले सकते थे। और इस सिचुएशन में टारगेट हमारा रहता नाइनटीन, 19 का डे हाई, अगर इसका भी ब्रेकआउट आता फिर आप 18 का डे हाई लेके चलते थे। लेकिन मार्केट एक इंटरेस्टिंग लेवल पे खुल गया। हालांकि हमने गैप अप ओपनिंग का भी डिस्कशन किया था, मार्केट जो ये 19 का डे हाई है इससे ऊपर ओपन हो गया। अब यहां पे ना तो हम बाइंग कर सकते हैं ना ही हम सेलिंग कर सकते हैं, सिचुएशन को अवॉइड करना चाहिए। लेकिन यहां पे हमारे लिए स्कैल्पिंग की एक स्ट्रेटेजी बनती है। हालांकि मैंने अभी तक आपको स्कैल्पिंग की एक भी वीडियो प्रोवाइड नहीं की है, मतलब मैं कोशिश करूंगा। स्कैल्पिंग कैसे बन सकती थी कि मार्केट 19 के डे हाई का ब्रेकडाउन देके नीचे की तरफ चल रहा है, तो आप एक अच्छी खासी स्कैल्पिंग कर सकते थे, ठीक है, अच्छा खासा आपका प्रॉफिट हो जाता। क्योंकि ये कुछ तरीके होते हैं कि जब मार्केट डे हाई का ब्रेकआउट कर रहा होता है या डे लो का ब्रेकडाउन कर रहा होता है या डे क्लोजिंग से नीचे जा रहा होता है या डे क्लोजिंग से ऊपर जा रहा होता है, इस तरह की कुछ सिचुएशंस होती है, या किसी सप्लाई जोन के नजदीक होता है, उसका ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है या ब्रेकडाउन देने की कोशिश कर रहा है, तो स्कैल्पिंग के बहुत सारे तरीके होते हैं। बेफिक्र रहिए, हम, हम सारी चीजें आपके लिए प्रोवाइड करेंगे, समय समय पर सारी चीजें आती रहेगी, क्योंकि एक साथ इतना सारा कंटेंट ला, लाना पॉसिबल नहीं होता। ये चीज आप भी रिलेट करोगे, तो मतलब सब्र रखिए, सारी चीजें मिलेगी, लेकिन फिलहाल समझिए। लेकिन जो शांति से बैठे थे उनके लिए बेहतर पोजीशन क्या थी, उस चीज को समझिए। जो शांति से बैठे थे उन्हें बस बैठे रहना था, उन्हें देखना था कि या तो मार्केट वापस इसका ब्रेकआउट दे दे, यानी कि 19 के डे हाई का ब्रेकआउट दे दे। पहला तो ये तरीका था, तभी वे बाइंग कर सकते थे, उसमें भी टारगेट ज्यादा बड़ा नहीं था, ये 18 के डे हाई तक ही था। पहला तो ये था बाइंग का। सेलिंग का सिनेरियो देखें, क्योंकि नीचे की तरफ हमें मल्टीपल सपोर्ट मिल गई, जहां पे ओपनिंग हुई है मार्केट, एक तो चलती ट्रेन में हमें नहीं चढ़ना है, पहली चीज। दूसरी, हम सेलिंग तभी करेंगे जब मार्केट जो 19 की डे क्लोजिंग है इससे नीचे चला जाता, या फिर हम बेहतर ये भी करते अगर इससे नीचे जाता तो हम एक स्कैल्पिंग करते 19 के डे लो तक। बेहतर सेलिंग पोजीशन तब बनती जब मार्केट 19 के डे लो से नीचे निकलता, लेकिन ना तो ऐसा हुआ, यानी कि ना तो हमें सेलिंग मिली, ना ही मार्केट ने ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखाया, ना हमें बाइंग मिली। पहली कैंडल की बात कर रहे हैं हम, पहली कैंडल में ये सिचुएशन है, यानी कि मार्केट हमें ये कह रहा है कि अपने आप पे कंट्रोल रखो। जिसने भी इस रेड कैंडल को देख के सेलिंग की होगी, अगर किसी ने स्कैल्पिंग की होगी Profit बनाया होगा डे लो से नीचे जाते हुए देख के मार्केट को, लेकिन अगर किसी ने भी इस रेड कैंडल को देख के लॉन्ग सेलिंग पोजीशन बनाने की कोशिश की होगी, उसे डेफिनेटली लॉस ही हुआ होगा। अब बेहतर टाइम क्या था बाय करने का। अब अगली कैंडल पे फोकस करो। हमने यहां पे प्लान क्या बना लिया कि या तो मार्केट जो 19 का डे हाई है इससे ऊपर निकले तब हम, मतलब कैंडल की क्लोजिंग मिलनी चाहिए। एक बात और ध्यान रखा करो, स्कैल्पिंग एक अलग चीज होती है, उसमें हम कैंडल की क्लोजिंग कई बार नहीं देखते, सिर्फ मार्केट की मूवमेंट और डायरेक्शन देखते हैं और तुरंत ही Profit लेके निकलते हैं। मतलब स्कैल्पिंग में ऐसा नहीं होता कि हमें एक मिनट बैठना है, दो मिनट बैठना है, कभी-कभी पांच सेकंड में भी निकलना होता है, दस सेकंड में भी निकलना होता है, बीस सेकंड में भी निकलना होता है, एक मिनट में भी निकलना होता है। मतलब अलग-अलग तरीके होते हैं डिपेंडिंग ऑन मार्केट में सिचुएशन क्या है, प्राइस एक्शन कैसे बन रहा है, किस लेवल का मार्केट ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन दे रहा है, बहुत सारी चीजें होती है। तो यहाँ पे हमारे लिए बेहतर क्या था कि मार्केट या तो 19 के डे हाई का, ये 19 का डे हाई है, इसका ब्रेकआउट दे तो हम 18 के डे हाई का टारगेट रख सकते हैं, ठीक है, 18 के डे हाई का टारगेट रख सकते हैं। लेकिन अगली कैंडल पे फोकस करो, <coughs> सॉरी, अगली कैंडल पे आप फोकस करेंगे तो मार्केट ने उसी कैंडल में 19 के डे हाई का भी ब्रेकआउट दिया, हमने क्लोजिंग का इंतजार किया, लेकिन 18 के भी डे हाई का ब्रेकआउट दे दिया। अब यानी कि ये भी मौका हाथ से गया, लेकिन हमारे लिए एक प्लस पॉइंट आ गया कि हमें 19 का भी ब्रेकआउट मिल चुका है, 18 का भी ब्रेकआउट मिल चुका है, तो हमारे लिए यहां पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी काम करेगी। यानी कि अब आप इस कैंडल पे पोजीशन बना सकते हो, आपकी कैंडल क्लोज हो चुकी है। यानी कि पहली पोजीशन कहां पे बनती कि मार्केट 19 के डे हाई का ब्रेकआउट दे देता, तब हम यहां तक का टारगेट रख सकते थे।
लेकिन मार्केट ने दोनों ही दिनों का एक ही कैंडल में ब्रेकआउट दे दिया। तो यानी कि यहाँ से हमें कुछ बातें समझ में आई कि एक तो मार्केट बुलिश होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, ये सिचुएशन हमें दिखाई दे रही है, बायर्स हावी होते हुए दिखाई दे रही है, ये भी सिचुएशन हमें यहाँ पे अच्छे तरीके से समझ में आ रही है। तो हम इसके अकॉर्डिंग अपनी पोजीशन बना सकते थे। तो जल्दी से हमें ये तो पता लग गया, देखो उससे पहले जो भी आप स्ट्रेटेजी माइंड में डिसाइड करते हो उससे पहले अगले सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लिया करो। और मैंने आपको पहले ही बता दिए थे अगले सपोर्ट और रेजिस्टेंस। मैं यहाँ पे टाइम फ्रेम चेंज करता हूँ, वापस मैं टाइम फ्रेम पे ही आऊंगा, बेफिक्र रहिए आप, हम उसी टाइम फ्रेम पे दोबारा आएंगे, 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे मैंने आपको एनालिसिस वाली वीडियो में ही बता दिया था कि यहाँ पे हमारा एक रेजिस्टेंस जोन है, ये चीजें क्लियर कर दी थी मैंने आपको पहले ही। यहाँ पे 3 रेजिस्टेंस मैंने आपको दिखाई थी। ओके, ये कौन सी रेजिस्टेंस थे हमारे? ये एक तो सिक्स्थ का डे हाई था, यहाँ पे आप देखेंगे नाइन्थ का डे हाई था, टेंथ का डे हाई था और यहाँ पे 16 का डे हाई था। मैंने ये कहा था कि ये आपके लिए एक रेजिस्टेंस जोन हो सकता है, हो सकता है, क्योंकि पिछले कंफर्मेशन को देख के कि पहले भी मार्केट यहाँ आया रिवर्स हो गया, पहले भी यहाँ आया रिवर्स हो गया, पहले भी यहाँ आया रिवर्स हो गया, पहले भी यहाँ आया रिवर्स हो गया। तो यहां से हमने क्या सीखा, मैं फिर से उसी टाइम फ्रेम पे चलता हूं कि अब हमारी स्ट्रेटेजी तैयार हो चुकी है। अब हमें 19 के डे हाई का भी ब्रेकआउट मिल चुका है, हमें 18 के डे हाई का भी ब्रेकआउट मिल चुका है, कैंडल की क्लोजिंग भी ऊपर हो चुकी है। यहां से आपकी एक बाइंग पोजीशन बन रही है। इसी कैंडल के लो का आप या तो ऐसे लगा सकते हैं, सिंपल सा तरीका ये होता है कि जब आपको कैंडल का ब्रेकआउट मिल रहा है डे हाई डे लो, उसी के लो के नीचे आप ऐसा लगा सकते हैं। अगर कैंडल ज्यादा बड़ी है, ध्यान से समझना, अगर कैंडल ज्यादा बड़ी है तो आप फिर उनके लो का मतलब ऐसे लगा सकते हैं, यानी कि डे हाई के नीचे का। लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, कैंडल इतनी बड़ी नहीं है, तो आप इजीली इसी कैंडल के लो का ऐसा लगा के एंट्री बना सकते हैं और टारगेट आपका ये वाला जोन होने वाला था। तो देखो बेहतरीन आपको मोमेंटम मिला है, टारगेट आपका अचीव भी हुआ है। अब यहां पे काफी सवाल उठते हैं लोगों के मन में कि हमें कैसे पता अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट दे देता तो, पहला ये सवाल। दूसरा ये सवाल, क्या हम यहां से सेलिंग पोजीशन बना सकते हैं? ये भी एक सवाल है भाई। अगर हमें पता है कि एक रेजिस्टेंस जोन है, हम यहां पे सेलिंग पोजीशन बना के बैठ जाए। लेकिन काफी लोगों के मन में ये सवाल होगा कि अगर सेलिंग पोजीशन बना ली, क्या अब तो मार्केट ऊपर चला जाता है, इसकी कोई गारंटी तो नहीं है ना मार्केट नीचे आएगा रेजिस्टेंस जोन से, ऐसा कभी नहीं होता। तो इन्हीं सभी सवालों को डिटेल में समझते हैं। पहले ये सवाल पकड़ते हैं, अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट दे देता तो। मैं आपको हमेशा कहता हूं कुछ चीजें समझा करो। देखो चीजें अगर आप समझोगे बहुत आसान हो जाएगी, नहीं तो कंफ्यूजन हमेशा क्रिएट करती रहेगी। जब आपको बता दिया कि आपके किसी लेवल का ब्रेकआउट हो रहा है तो नेक्स्ट लेवल ही आपका टारगेट है, पहली ये चीज, ठीक है। इस जोन में जाते ही प्रॉफिट बुकिंग करो। लेकिन कुछ लोगों को रिस्क लेना पसंद होता है, वो ऐसा सोच सकते हैं कि मार्केट काफी दिनों से इस पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। मैंने आपको दिखाया लगभग चार से पांच दिनों से रेजिस्टेंस, मतलब चार से पांच बार रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर चुका है और गिर चुका है। क्या पता इस बार ब्रेकआउट दे दे, बिल्कुल हो सकता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, रिस्क लेने का तरीका होता है कि आप अपना एसएल इसी जोन के नीचे लगा दो और पोजीशन में बने रहो। भाई प्रॉफिट तो आपके पास आ ही चुका है इतना, अगर मार्केट रिवर्स हो गया तो आपका एसएल हिट हो जाएगा, लेकिन अगर मोमेंटम ऊपर चला गया तो आपका और ज्यादा प्रॉफिट हो जाएगा। ये पहला तरीका होता है, यानी कि आप लॉस में नहीं गए, आपके हाथ पूरा प्रॉफिट आ रहा है जितना टारगेट था, क्योंकि आपने टारगेट के नीचे ही अपना एसएल लगा दिया, ठीक है। पहली चीज ये हुई, पहला चीज क्लियर होगा। दूसरी मैं आपको यहां पे एक और बात बताता हूं। मान लो आपने सारा प्रॉफिट भी इसी जोन में बुक कर लिया, जो भी आपको टारगेट दिया गया या जो भी आपको समझ में आ रहा है अपने अकॉर्डिंग, वहां पे अपना प्रॉफिट बुक कर लिया, तो मार्केट आपको मौका देगा। अगर इसका मार्केट ब्रेकआउट दे के चलेगा, मार्केट आपको मौका जरूर देगा। ऐसा नहीं करता मार्केट की मौका ना देता हो। ऐसा बहुत रेयर होता है कि मार्केट बस चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, मतलब कहीं भी मौका नहीं दे रहा, बहुत ही रेयर होता है। हमेशा मार्केट मौका देता है। मैंने आपको कहा है कि मार्केट दो तरीके से किसी इंपॉर्टेंट लेवल का ब्रेकआउट करता है, या तो वो सीधा ब्रेकआउट कर देगा लेकिन फिर वापस आएगा, उसे रिटेस्ट करेगा, फिर मोमेंटम देगा। ये पहला तरीका होता है। दूसरा तरीका, यह मार्केट किसी लेवल पे जाएगा, टाइम स्पेंड करेगा, फिर ब्रेकआउट देगा। ये दूसरा तरीका होता है। समझ में आया? ये दोनों तरीके होते हैं। ऐसा बहुत रेयर होता है कि मार्केट गया, बस ब्रेकआउट दे दिया, बस चलता ही जा रहा है, बहुत रेयर होता है। तो यानी कि आपको मौका मिलेगा, अगर आपने यहाँ पे सारा प्रॉफिट भी बुक कर लिया तब भी आपको एक मौका मिलेगा। मार्केट जब इसका ब्रेकआउट देगा तो रिटेस्ट करने आएगा, या फिर यहाँ पे कुछ टाइम स्पेंड करेगा, जिस भी तरफ ब्रेकआउट दे देगा आपके पास मौका है। कंफ्यूजन क्लियर हो गया। अब हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, कुछ चीजें हम यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे हैं। अब काफी मन लोगों के मन में सवाल ही आएगा कि क्या हम यहां से सेलिंग पोजीशन बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं, लेकिन उसकी कुछ कंडीशन होगी। <coughs> सॉरी, और ये तरीके हमें मार्केट खुद बताएगा। कैसे, मैं अभी आपको दिखाऊंगा, पता नहीं आपको नजर आ रही है कि नहीं, मुझे बहुत सारी चीज नजर आ रही है, जब मैं आपको दिखानी शुरू करूंगा आपको भी नजर आएगी। पहली चीज मैंने क्या कहा है कि मार्केट जब भी किसी इंपॉर्टेंट लेवल में जाएगा वो कुछ टाइम स्पेंड करने की कोशिश करेगा। जैसे मार्केट इस इंपॉर्टेंट जोन में गया, कुछ टाइम स्पेंड किया, और जब भी मार्केट साइडवेज होगा, मैंने आपको हमेशा कहा है जो चार पैटर्न मैंने आपको बताए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न और पैरेलल पैटर्न, हायर प्रोबेबिलिटी है आपको इन चारों पैटर्न्स में से कोई सा ना कोई सा पैटर्न जरूर नजर आ जाए। यहां पे आपको कौन सा पैटर्न नजर आ रहा है, ये वाला नजर आ रहा है कि मार्केट गया किसी इंपॉर्टेंट लेवल पे और वहां पे कुछ टाइम स्पेंड कर रहा है।
अभी तक हमें पता नहीं है कि मार्केट ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा, कुछ भी नहीं पता है, लेकिन हम तैयार हो चुके हैं, हम पहला Profit बुक कर चुके हैं और हम तैयार हो चुके हैं कि हमारी डायरेक्शन, मतलब किस डायरेक्शन में हमें बैठना है। अगर ब्रेकआउट मिल गया तो बाइंग तरफ बैठ जाएंगे, ब्रेकडाउन मिल गया सेलिंग तरफ बैठ जाएंगे, और दोनों तरफ बैठने के लॉजिक भी है। अगर मार्केट ने ब्रेकआउट दिया, हालांकि मार्केट ने यहां पे ब्रेकआउट नहीं दिया, पर पहले हम ब्रेकआउट के लॉजिक डिस्कस करते हैं। मार्केट एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन पे खड़ा है, पहली बात कंफर्म है। दूसरी बात कंफर्म है, मार्केट ने इस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे टाइम स्पेंड किया, यानी कि इसका ब्रेकआउट देने के लिए टाइम स्पेंड किया। साथ ही साथ डे हाई का भी ब्रेकआउट मिलेगा। यहाँ पे चार से पांच दिन के डे हाई है, जो भी मैंने आपको अभी दिखाए थे थोड़ी देर पहले, जब ये तीनों लाइन ड्रॉ की थी, इन्हीं तीनों लाइन के अंदर, यानी कि आपके लिए यहाँ पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी भी काम करी, यानी कि बाई के पीछे भी हमारे लॉजिक है। अब सेलिंग के लॉजिक डिस्कस कर लेते हैं। अगर मार्केट इस जोन से टाइम स्पेंड कर रहा है, एक जोन क्रिएट कर रहा है, उसका ब्रेकडाउन दे रहा है, तो ये भी एक सेलिंग का लॉजिक बन रहा है। दूसरा लॉजिक क्या होता है, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन से मार्केट रेजिस्टेंस की तरह, जहां से चार से पांच बार मार्केट गिर चुका है, यह भी एक सेलिंग का तरीका है। तीसरी आप देखेंगे डे हाई से मार्केट रिजेक्शन की तरह एक्ट कर रहा है, यानी कि डे हाई पे रेजिस्टेंस मैंने आपको बताया, अगर ये डे हाई है, अगर मार्केट इसे नीचे से ऊपर की तरफ अप्रोच करेगा तो ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, अगर ऊपर से नीचे की तरफ अप्रोच करेगा सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। तो यानी कि यहां पे बाइंग के भी लॉजिक है, सेलिंग के भी लॉजिक है, बस मार्केट जिस भी तरफ घूमेगा हम उसी तरफ बैठ जाएंगे। कई बार ऐसा होता है सिर्फ बाइंग के लॉजिक होते हैं, सेलिंग के लॉजिक नहीं होते, तो सेलिंग का कितना भी अच्छा मौका मिले हम उस चीज को अवॉइड करते हैं, क्योंकि वो एक तरह का ट्रैप होता है। या कई बार ऐसा होता है सेलिंग के बहुत अच्छे लॉजिक होते हैं, बाइंग के लॉजिक नहीं होते, लेकिन मार्केट आपको बाइंग दिखाता है तो आपको अवॉइड करना होता है क्योंकि वो ट्रैप है। लेकिन यहाँ पे दोनों तरफ के लॉजिक है, मार्केट किसी भी डायरेक्शन में निकल जाए हमारे पास दोनों तरफ के लॉजिक है और एक से ज्यादा लॉजिक है। तो यानी कि अगर यहाँ पे मार्केट ब्रेकआउट देके ऊपर भी चलता तो बहुत बेहतर बाइंग मिलती, और एसएल हम इन्हीं तीनों जो ये हमारे क्या है रेजिस्टेंस जोन है या डे हाई है उनके नीचे लगाते, या जो कैंडल ब्रेकआउट देती उसके लो के नीचे अपना एसएल लगाते। ठीक वैसे ही हम यहाँ पे एक चीज और ऑब्जर्व कर रहे हैं, यहाँ पे सेलिंग की ज्यादा प्रोबेबिलिटी है। रीजन क्या है, आप ऊपर की तरफ रिजेक्शन कैंडल को देखो, आपको अपर शेडोज इनमें दिखाई देगी कि बार बार आपको रिजेक्शन देखने को मिल रहा है, ये भी एक कंफर्मेशन दे रहा है। और जैसे ही मार्केट इस जोन से नीचे निकला, बेहतरीन सेलिंग अपॉर्चुनिटी, तो आपका यहाँ पे सेकंड टाइम भी Profit हो रहा है। लॉजिक समझ में आया? देखो इन लॉजिक को आपको अप्लाई करने की कोशिश करनी है, बैक टेस्टिंग करनी है, समझना है। आपको काफी कुछ इंटरेस्टिंग सीखने को मिल रहा होगा जब से हमने लॉजिक वीडियो ये प्रोवाइड की है। आप लोगों के काफी अच्छे लाइक भी आ रहे हैं, काफी अच्छे आपके कमेंट भी आ रहे हैं और डिमांड भी बहुत ज्यादा आ रही है कि इन लॉजिक वीडियो को आप प्रोवाइड करो। इनसे काफी कुछ सीखने को मिलता है, मार्केट को देखने का एक नजरिया होता है। अभी मैं आपको क्या कह रहा था कि मार्केट लेवल की जरूर रेस्पेक्ट करता है। अब देखो ये यहां से गिरा, ये वापस रेस्पेक्ट करने गया, इसे रिटेस्ट किया।
अगर किसी को यहाँ पे मौका नहीं मिला तो यहाँ पे इजीली मौका मिल रहा है, समझ रहे हो। अब यहाँ पे ये भी सवाल उठता है, चलो हमने सेलिंग पोजीशन तो बना ली, टारगेट हमारे क्या रहेंगे, क्या टारगेट हो सकते हैं? टारगेट भी पता है आपको, बस आप देख नहीं रहे हो टारगेट क्या रहेंगे। अब यहाँ पे 18 का डे हाई लो, इसे मैंने ड्रॉ कर दिया। देखो Day High Day Low पे मैं बहुत बात करता हूं और आपको ये समझ में भी आने लगे होंगे, काफी मजा आता है इन पे। ये देखो, अब जब हमारा, हम नीचे से ऊपर की तरफ चल रहे थे तब हमारे लिए टारगेट था 19 का डे हाई, एक रेजिस्टेंस भी था। फिर जो ये 18 का डे हाई है ये हमारे लिए टारगेट था और एक रेजिस्टेंस भी था। और हम जानते हैं रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट मिल गया तो सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। और आपके लिए टारगेट भी तो है, अगर मार्केट नीचे आएगा वो किसी इंपोर्टेंट लेवल पे ही तो सपोर्ट लेगा, या किसी इंपोर्टेंट लेवल ही तक तो जाएगा, वही लेवल तो उस मार्केट को रोक सकता है। ध्यान से समझो, वही लेवल उस मार्केट को रोक सकता है, उसी के पास कैपेसिटी है उसे रोकने की। अगर उसका ब्रेकडाउन देगा तो हमें अगला टारगेट मिलेगा, अगले लेवल तक मार्केट जाएगा। और आपके दोनों टारगेट अचीव हुए। जब आपने यहां से सेलिंग पोजीशन बनाई, देखो मार्केट इससे नीचे भी गया है पर लेकिन आपका टारगेट अचीव हो रहा है। लालच नहीं करना है, छोटा टारगेट मिल रहा है लो निकलो, छोटा Profit निकल रहा है लो निकलो, बड़ा Profit निकल रहा है लो निकलो। ट्रेड में बने नहीं रहना होता, समझ गए बहुत अच्छे तरीके से, क्योंकि मार्केट एक बार आपको मौका देगा, शायद दोबारा ना दे। तो समझ में आए, टारगेट भी समझ में आए। भाई देखो इससे ज्यादा सिंपल कुछ हो ही नहीं सकता। इतने खुल के भी पता नहीं कोई आपको बताता है कि नहीं, इससे खुल के भी कुछ नहीं होता। फिर भी ना तो आप लाइक करते ना ही कमेंट करते। तो आइए अब हम निफ्टी 50 पे भी नजर डालते हैं। आपको काफी इंटरेस्टिंग लग रहा होगा। कोर्स पे हम जम के काम कर रहे हैं, जल्दी आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बहुत ज्यादा नई नई हम स्ट्रेटेजी ला रहे हैं, ट्रेंडिंग डे के लिए स्ट्रेटेजीज बना रहे हैं, साइडवेज मार्केट के लिए स्ट्रेटेजीज बना रहे हैं, रिवर्सल डे के लिए स्ट्रेटेजीज बना रहे हैं। काफी कुछ चीजें आपके साथ डिस्कस की जा रही है। इनसाइड कैंडल की आपको स्ट्रेटेजी प्रोवाइड की जाएगी, प्राइस एक्शन भी समझाया जाएगा, रिस्क मैनेजमेंट समझाया जाएगा। काफी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में, काफी काम कर रही है हमारी टीम, आप बेफिक्र रहिए, आपको जल्द ही प्रोवाइड करेंगे हम। फिलहाल हम समझते हैं निफ्टी 50 के लॉजिक को। ये कुछ अलग चला है, इसमें अलग चीजें हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि हर चीजें चार्ट में कभी-कभी दोनों चार्ट में सेम हो जाती है। अगर आपने videos में देखा होगा निफ्टी 50 भी उसी डायरेक्शन में चल रहा है, bank nifty भी उसी डायरेक्शन में चल रहा है। दोनों के लॉजिक कभी-कभी सेम होते हैं, लेकिन कभी-कभी अलग-अलग चार्ट बन जाते हैं तो लॉजिक थोड़े से अलग हो जाते हैं। यहाँ पे हमारे लिए जरूरी क्या था, जैसे कि हमने 19 को एक लगभग लगभग साइडवेज मोमेंटम देखा, तो हमने कुछ चीजें मार्क कर ली। अगर आप देखेंगे डे क्लोज मार्क कर लो 19 का, ठीक है, डे हाई मार्क कर लो, 19 का डे हाई मार्क कर लिया, डे लो मार्क कर लो, 19 का डे लो हमने मार्क कर लिया। अब हमें एक बेहतर पोजीशन कब मिल सकती है भाई? अगर मार्केट डे क्लोज से नीचे जाए, मैंने आपको बताया था, डे लो का ब्रेकडाउन दे, तब आपको सेलिंग पोजीशन मिल सकती है। या फिर मार्केट आपको डे हाई का ब्रेकआउट दे, तब आपको एक बेहतर बाइंग पोजीशन मिल सकती है। ऐसी चीजें कुछ आपको समझाई गई थी, अगर आपने वीडियो ध्यान से देखी हो, ये चीजें आपके साथ डिस्कस की गई थी। अब यहां पे कुछ और चीजें भी हो सकती हैं, जैसे अगर हम स्कैल्पिंग करेंगे तो अगर डे क्लोज से नीचे मार्केट निकलने की कोशिश कर रहा है तो हम डे लो तक की एक स्कैल्पिंग कर सकते हैं, तो नीचे भी हमें स्कैल्पिंग का मौका दिया है। अगर मार्केट डे क्लोज से ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा है तो हम जो पिछले स्विंग लगे हैं उन तक स्कैल्पिंग कर सकते हैं, तो यहाँ पे भी आपको स्कैल्पिंग का मौका दिया है। लेकिन अभी तक स्कैल्पिंग में मत घुसना, क्योंकि जब तक आपको पूरी जानकारी ना हो। लेकिन फिर भी मैं आपको हल्का हल्का आइडिया देता रहता हूं, क्योंकि जब आपको स्कैल्पिंग की चीजें प्रोवाइड की जाएगी आपको कुछ नया नहीं लगने का, उसमें आपके माइंड में ही रहेगा कि हाँ ये चीजें हमने सुनी हुई है, ये चीजें हमने देखी हुई है, मतलब कुछ नया नहीं सीखने को मिलेगा। ये एक टीचर की खासियत होती है कि वो आपको एडवांस लेवल धीरे धीरे आपके माइंड में डालता रहता है, और जब आप उस एडवांस चीजों को समझते हैं वो आपको बहुत सिंपल लगती है, क्योंकि वो पहले आपने सुनी होती है। अगर आपको एकदम से ही वो सारी चीजें बता दी जाए तो मतलब आप कंफ्यूज हो जाते हो कि यहाँ पे डे हाई का ब्रेकआउट हो गया, डे लो का ब्रेकडाउन हो गया, डे हाई में ऐसे बोला था, डे लो में ऐसा बोला था। लेकिन धीरे धीरे आपको डालते रहेंगे तो आपको वो चीजें दिखाई देने लग जाएगी। पर लेकिन पैसा लगाने से पहले अपनी बैक टेस्टिंग करो, मतलब समझो मार्केट को, चार्ट पढ़ो, वो बेहतर तरीका होता है। क्योंकि बिना प्रैक्टिस करे आप एग्जाम में बैठ जाएंगे तो आप पास होने की उम्मीद आपकी जीरो है, ना के बराबर है। भाई क्लास में जब भी चीजें आपको समझाई जाती है, सभी को लगता है कि उन्हें समझ में आ गया, सभी को दिखने लगता है कि हाँ सारी चीजें हो गई, लेकिन जब वो एग्जाम में जाते हैं वे कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या बोला था, हाँ कुछ कुछ ऐसा तो था। जब ऐसा तो था उसी में गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि ना तो उन्हें ये पता होता है एंट्री कहाँ लेनी है, ना उन्हें ये पता होता है एसएल कहाँ लगाना है, ना उन्हें ये पता होता टारगेट कहाँ लेना है। बस सुना सुना तो देखा है कि हाँ हाई का ब्रेकआउट हो गया, मतलब क्या करनी थी, एंट्री लेनी थी या सेलिंग पोजीशन बनानी थी, बाइंग करना था, क्या करना था, मतलब कुछ इस तरीके का है तो मत करो ट्रेड, ठीक है, पहले समझो। तो यहाँ पे ना तो डे हाई का हमें ब्रेकआउट मिल रहा है, तो इसका मतलब बाइंग भी अवॉइड करनी है, कर दो एकदम अवॉइड, आंख बंद करके कर दो, भले ही आज पैसा ना बने कोई बात नहीं। क्या मार्केट डे क्लोज से नीचे नीचे तो गया लेकिन मतलब सपोर्ट देखने को मिला, फिर ऊपर आ गया, तो यानी कि उससे भी नीचे नहीं जा रहा, मतलब जब तक डे क्लोज से नीचे नहीं जा रहा हम आ, सेलिंग पोजीशन नहीं लेंगे। ये सिचुएशन हमें समझ में आ रही है। अब मैं थोड़ा सा इसे ड्रॉ कर लेता हूं, देखो मार्केट कितना टेस्ट करवाता है, आज आपको समझ में आएगा। ये हो गया हमारा डे क्लोज, ठीक है, ये हो गया। देखो एग्जैक्ट नहीं है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन मैं रफली ड्रॉ कर रहा हूं, आप चीजों को समझने की कोशिश कीजिएगा। अब इस तरीके से ड्रॉ कर दिया, डे क्लोज भी कर दो, लगभग लगभग डे क्लोज हमारा कहाँ है, ये कुछ यही है आसपास। ठीक है, डे क्लोज यहाँ पे, ये सिचुएशन समझ में आ रही है। अब यहाँ पे हमें चीजें क्लियर होती हुई नजर आ रही है। क्या क्लियर होती हुई नजर आ रही है, ध्यान से अगर आप देखेंगे कि मार्केट ने डे क्लोज से नीचे निकलने की कोशिश किया, स्कैल्पिंग के मौके दिए हैं, लेकिन एग्जैक्ट प्रॉपर मतलब हमें सेलिंग मिलेगी जब मार्केट 19 के डे लो से नीचे निकल जाएगा। क्या ऐसा हुआ? अभी तक तो नहीं हुआ। ऊपर गया मार्केट, मतलब दिखा रहा है बाइंग कर लो, बाइंग कर लो, मतलब स्कैल्पिंग के मौके दिए, पर लेकिन हमें बाइंग नहीं करनी है, हमें इंतजार करना है कि भाई जब डे हाई का ब्रेकआउट आएगा तब करेंगे हम बाइंग, जब हम पूरी तरीके से श्योर हो जाएंगे, क्योंकि इस जोन में मार्केट ने एक साइडवेज मोमेंटम दिया है। हो सकता है हमें फिर से हम बाइंग करके बैठ जाएं, हमें ट्रैप कर ले, साइडवेज चला जाए तब भी हमारा लॉस होगा, नीचे आ गया तब भी हमारा लॉस होगा। तो बेहतर है हम एक प्रॉपर एंट्री का इंतजार करेंगे। एंट्री कहां पे बनेगी? डे हाई के ब्रेकआउट पे ही तो आपकी एंट्री बनेगी ना। डे हाई पे गया तो इसका मतलब बाइंग को भी अवॉइड करो। फिर मार्केट साइडवेज चलना शुरू हो गया, तो खुश हो जाओ, एकदम खुश हो जाओ। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि जब भी साइडवेज जाएगा, मैंने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न और एक पैरेलल पैटर्न, हायर प्रोबेबिलिटी आपको मिलेगी। यहां पे आपको कौन सा पैटर्न दिखाई दे रहा है? आंख खोल के देखो कितने लोगों को ऐसा कुछ नजर आ रहा है कि मार्केट आया इस जोन में सपोर्ट लेके बाउंस गया, रेजिस्टेंस किया, फिर आया इसी जोन में सपोर्ट लेके, फिर आया इसी जोन में सपोर्ट लेके। ये कुछ ट्रायंगल वाला, ये वाला पैटर्न दिखाई दे रहा है कि नहीं? कितने लोगों को दिखाई दिया? ईमानदारी से कमेंट करना है। देखो जितनी ईमानदारी आप रखोगे उतनी ईमानदारी हम भी रखेंगे अपने कंटेंट में। तो पहला कंफर्मेशन देखो कि सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है। जो अपने आप पे कंट्रोल करना जानते हैं कि भाई जिन्हें सिर्फ मार्केट में बस ग्रीन कैंडल दे के घुसना नहीं होता या रेड कैंडल दे के घुसना नहीं होता, प्रॉपर एंट्री प्रॉपर सेटअप का इंतजार करते हैं, ऐसे लोग ही Profit बना पाते हैं और वही मोटा पैसा लेके जाते हैं। अब ध्यान से सुनो कितने कंफर्मेशन मिले। पहला हमारा एक ट्रायंगल पैटर्न आपको दिखाई दे रहा है, इसका ब्रेकडाउन मिला, यानी कि कंफर्म हो गया पहला कि सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। एग्जैक्ट कंफर्मेशन नहीं हुआ, मिल सकती है। फिर ध्यान से समझो, क्या प्रीवियस डे क्लोजिंग से नीचे क्लोजिंग मिल रही है? दूसरा कंफर्मेशन हो गया कि सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। सेलिंग भी ना मिले, स्कैल्पिंग तो मिल ही जाएगी, पर लेकिन अभी, अभी आप स्कैल्पिंग के बारे में नहीं जानते तो उस चीजों को आप हटाई दो, पर लेकिन फिर भी मैं डिस्कस कर रहा हूं कि मार्केट इससे नीचे अगर क्लोज हो रहा है, आपको फिर से स्कैल्पिंग का मौका दे रहा है और इस पैटर्न का भी ब्रेकडाउन मिल रहा है, ये दूसरा कंफर्मेशन है, तो डे लो तक आप फिर स्कैल्पिंग कर सकते हो, या उससे पहले भी और कुछ डे लो नहीं, जो ट्रेडिंग डे का डे लो है यहां तक स्कैल्पिंग कर सकते हो, और मिली है, इजीली स्कैल्पिंग मिली है।
मिली है आपके कुछ ना कुछ पॉइंट। स्कैल्पिंग का मतलब होता है कि आपने एक अच्छी खासी क्वांटिटी के साथ पाँच पॉइंट ले लिए, दस पॉइंट ले लिए, कभी-कभी मौका मिल गया बीस पॉइंट ले लिए, कभी-कभी किस्मत ज़्यादा अच्छी होती है पचास पॉइंट मिल जाते हैं, या कभी हमारी डायरेक्शन में ही मार्केट मूव कर जाता है और हम स्कैल्पिंग में बैठे हुए हैं, बड़े मोमेंटम मिल जाते हैं, वो एक अलग चीज़ होती है, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पे हमें इतने कंफर्मेशन मिल गए। पहला कंफर्मेशन मिला इस ट्रेंड लाइन, जो ये हमारा ट्रायंगल पैटर्न है, इसका ब्रेकडाउन मिल गया। दूसरा कंफर्मेशन मिला प्रीवियस डे क्लोजिंग, यानी कि 19 की डे क्लोजिंग से नीचे क्लोजिंग मिल गई। तीसरा कंफर्मेशन देखो, अगर किसी ने यहां भी इंतजार दिया कोई बात नहीं, जो मार्केट का ट्रेडिंग, ट्रेडिंग डे का डे लो है, इससे नीचे मार्केट निकल गया। 20 का जो ट्रेडिंग डे लो है उससे नीचे मार्केट निकल गया। चौथा कंफर्मेशन देखो सेलिंग का, जो हमारा प्रीवियस डे का 19 का डे लो है, इससे नीचे मार्केट निकल गया। अब इतने ज्यादा कंफर्मेशन आपको मिल रहे हैं तो कौन सेलिंग नहीं करना चाहेगा भाई? इससे बेहतर सेलिंग का मौका क्या हो सकता है? इतने कंफर्मेशन मिल रहे हैं। अब मैं तो सब कुछ आपको चार्ट पे ही दिखा रहा हूं, आपकी आंखों के सामने ही दिखा रहा हूं। इतने बेहतरीन बेहतरीन कंफर्मेशन अगर मिल रहे हैं, इतनी डिटेल में मैं आपको समझा रहा हूं, अब भी Profit नहीं बना पा रहे तो फिर क्या बनाओगे? सोचने वाली बात है। अगर आप अब भी Profit नहीं बना पा रहे तो क्या बनाओगे? हालांकि आपके कमेंट इतने पॉजिटिव रहते हैं कि आज इतना Profit बनाया, आज इतना Profit बनाया, मतलब देख के काफी अच्छा लगता है, पढ़ के काफी अच्छा लगता है, पर लेकिन दुख उनका भी होता है जो ये कमेंट करते हैं कि सर लॉस हो गया। लॉस क्यों हो गया? या तो आप मार्केट को नहीं समझ रहे हो, या आप ग्रीन कैंडल दे के बाई कर रहे हो, रेड कैंडल दे के सेलिंग कर रहे हो। ऐसे नहीं, जब इतनी ज्यादा कंफर्मेशन मिल रही है, इस कैंडल पे भी क्लोजिंग यहां पे मिली, अगर यहां से भी आप सेलिंग करोगे तब भी बेहतरीन Profit बन रहा है। अब इससे ज्यादा Profit क्या होगा? कंट्रोल करना सीखो अपने आप पे, proper entry, proper setup, proper तरीके का इंतजार करो, सही टाइम पे Profit बुक करना, सही टाइम पे एंट्री लेना, प्रॉपर जगह स्टॉप लॉस लगाना, अपने रिस्क रिवार्ड रेशो को समझना, काफी कुछ चीजें होती है मार्केट में, और जितना ज्यादा इन चीजों पे काम करोगे उतना ज्यादा Profit बना पाओगे। समझ में आ रहा है कि नहीं? अब इससे ज्यादा आसान क्या होगा? इससे ज्यादा बेहतर लॉजिक वीडियो क्या हो सकती है? सब कुछ आपके सामने क्लियर क्रिस्टल खोल के रख दिया। इतना किसी भी कोर्स में भी आपको नहीं मिलेगा जो हम आपको free of cost content provide कर रहे हैं। इसी बात पे लाइक कर दो, कमेंट करके बताना मजा आया कि नहीं आया, लिख दो मजा आ गया। और नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सकेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.